नाडाल मंडर कुलिर खाल कूट तोड़ तोड़ंग हिंडर निलाइन कदमरालें द्रमोडी पेसिवर हिरार पारकला और माहोल भी शीति रहेगा 2024 का ये अंतिम कालखन चल रहा है देश पुरे उमंग और उत्सा के साथ 2025 के स्वागत की तैयरी में भी लगा हुआ है साथियो सांसत का ये सत्र अनेक प्रकार से विशेश है और सबसे बड़ी बात है हमारे सम्विधान के पच्चतर साल की यात्रा पच्चतर्वे साल में उसका प्रवेश ये अपने आप में लोक्तंत्र के लिए एक बहुत ही उजवल आउसर है और कल सम्विधान सदन में सब मिलकर के इस सम्विधान के पच्चतर्वे वर्ष की उसके उत्सव की मिलकर के शुरुआत करेंगे सम्विधान निर्माताओं ने सम्विधान निर्मान करते समय एक एक बिंदू पर बहुत विस्तार से बहस की है और तब जाकर के ऐसा उत्तम दस्तावेज हमें प्राप्त हुआ है और उसके एक महत्वपुन इकाई है हमारी सांसद हमारे सांसद भी और हमारी सांसद भी पार्लामेंट में स्वस्थ चर्चा हो ज्यादा से ज्यादा लोग चर्चा में अपना योगदान दें दुर्भाग्य से कुछ लोगों ने अपने राजनितिक स्वार्त के लिए जिनको जनता ने अस्विकार किया है बेश संसद को भी मुठी भर लोगों के खुर्दंग बाजी से कंट्रोल करने का लगातार प्रयास कर रहे हैं उनका अपना मकसद तो संसद की गतिविती को रोकने से ज़्यादा सफल नहीं होता है अब देश की जनता उनके सारे व्यावारों को काउंट करती है और जब समय आता है तो सजा भी देती है लेकिन सबसे ज़्यादा पीड़ा की बात ये है कि जो नए संसद होते है नए विचार नए उर्जा लेकर क्या आते है और ये किसी एक दल में नहीं सभी दल में आते है उनके अधिकारों को कुछ लोग दबोत देते हैं सदन में बोलने का उनको अउसर तक नहीं मिलता है लोगतांत्रित परंपरा में हर पीडी का काम है आने वाली पीडियों को तयार करे लेकिन असी असी नब्बे नब्बे बार जनता ने जिनको लगातार नकार दिया है वे न संसद में चर्चा होने देते हैं न लोगतांत्र की भावना का सम्मान करते हैं नहीं वो लोगों की आकांग शाहों का कोई महत्व समझते हैं उनका उतके परती कोई दाहित्व है वो कोई समझ पाते हैं और उसका परणाम है वो जनता की उमीदों पर कभी भी खरे नहीं उतरते हैं और परिणाम स्वरूप जनता को बार बार उनको रिजेक्ट करना पड़ रहा है साथ ये सदन लोगतंत्र की दोजार चोबिस के पार्लामेंट के चुनाव के बाद देश की जनता को अपने अपने राज्यों में कुछ स्थानों पर अपनी भावना अपनी विचार अपने अपिक्षाएं प्रगट करने का आउसर मिला है उसमें भी दोजार चोबिस के लोगसभा के चुनाव के नतीजों को और अधिक तांकत दी गई है राज्यों के द्वारा और अधिक बलप्रदान किया गया है और अधिक समर्थन का व्याब बढ़ा है और लोगतंत्र की ये शर्त है कि हम जनता जनार दन की भावनाओं का आदर करें उनकी आशा अपेच्छाओं पर खरा उतरने के लिए दिन राप महनत करें मैं बार बार खास करके विपक्ष के साथियों से आगरे करता रहा हूँ और कुछ विपक्ष बहुत जिम्मेदारी से वहवार करते भी हैं उनकी बीच्छा रहती हैं कि सदन में सुचार रुठे काम हो लेकिन लगातार जिनको जनता ने नकार दिया है वे अपने साथियों की बात को भी दबोत दे बेते थे उनकी भावनाओं का भी अनादर करते हैं लोगतंत्र की भावनाओं का अनादर करते हैं मैं आशा करता हूँ कि हमारे नए साथियों को आउसर मिले सभी दल में नए साथि हैं उनके पास नए विचार है भारत को आगे ले जाने के लिए नई नई कलपनाएं हैं और आज विश्व भारत की तरफ बहुत आशा भरी नजर से देख रहा है तब हम सौसत का समय का उप्योग वैश्विक स्तर पर भी भारत के आज जो सम्मान बढ़ा है भारत का प्रती जो आकर्षन बढ़ा है उसको बन प्रदान करने वाला हमारा वैवार रहना चाहिए विश्व के अंदर भारत को ऐसे अवसर बहुत कम मिलते हैं जो आज मिला है और भारत की संसत से वो संदेश भी जाना चाहिए कि भारत के मद्दातां उनका लोगतंत्र के प्रती समरपन उनका संविधान के प्रती समरपन उनका संसदिये कार्य पद्ददी पर विश्वास संसद में बैठे विए हम सब को जनता जनारदन की इन भावनाओं पर ख़रा उतरना ही पड़ेगा और समय की मांग है हम अब तक जितना समय गवा चुके हैं उसका थोड़ा पस्चाता आप करें और उसका परिमार दिन करने का उपाई यही है कि हम बहुती तंदुरस्त तरीके से हर विशे के अनेक पहलूओं को संसद भवन में हम उजागर करें आने वाली पीडिया भी पड़ेगी उसको उसमें से प्रेणा लेगी मैं आशा करता हूँ कि यह सत्र बहुती प्रणामकारी हो समिधान के पततर्वे वर्ष की शान को बढ़ाने वाला हो भारत की वैश्विक गरिमां को बल देने वाला हो नए संसदों को अउसर देने वाला हो नए विचारों का स्वागत करने वाला हो इसी भावना के साथ मैं फिर एक बार सभी मान्य संसदों को उमंग और उत्सा के साथ इस सत्र को आगे बढ़ाने के लिए निमंतित करता हूँ स्वागत करता हूँ आप सब साथियों का भी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार कांग्रस एप्पोळुदु मक्कडु काख पेसी यदिल्ले एन्रूम प्रदम नरेंदर मोडी पेसी इरुक्किरार नाडालु मन्र नडवडिक्कीकलै सीर्खोलैकसिल कच्चिहल मुयर्चिक्किन्टरन एन्रूम प्रदमर्मोडी कुट्रचाटुकिले प्रदमर्मोडी इवारु पेसी इरुक्किरार प्रदमर्मोड़ प्रदमर्ड़ एन्रूम पेसे इरुक्किरा